नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा उप्योग मुख्य रूप से बुखार को कम करने के लिए किया जाता है पैसिमोल सस्पेंशन बुखार को कम करती है इसके अलावा पैसिमोल सस्पेंशन का उप्योग दर्ध को कम करने के लिए भी किया जाता है पैसिमोल सस्पेंशन का उप्योग सिरदर्ध होने पर मास्पेशियों में दर्ध होने पर, जोडों में दर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध, माइग्रेन के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडिशन्स में पैसिमोल सस्पेंशन का उप्योग किया जाता है पैसिमोल एक ब्रैंड नेम है पैसिमोल सस्पेंशन के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन पैरा सितामोर होता है पैसिमोल सस्पेंशन 120 mg पर 5 ml वद 250 mg पर 5 ml और ड्रॉप्स की फॉर्म में अवेलेबल है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि पैसिमोल सस्पेंशन की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे पैसिमोल सस्पेंशन दर्द और बुखार की एक बहुत ही सुरक्षित दवा है और ज्यादातर बच्चों में पैसिमोल सस्पेंशन की वज़से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन ज्यादा खुराक में पैसिमोल सस्पेंशन को लेने से लिवर डैमेज हो सकता है इसलिए आपको पैसिमोल सस्पेंशन को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक में ही बच्चे को देना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि पैसिमोल सस्पेंशन को बच्चों को देते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए लगातार दस दिन से अधिक पैसिमोल सस्पेंशन को लेना रिक्मेंडेड नहीं है इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना पैसिमोल सस्पेंशन को लगातार दस दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए अगर किसी बच्चे को पैसिमोल सस्पेंशन या इसके किसी भी इंग्रिडेंट जैसे पैरासिटामोल आदी से एलर्जी है तो ऐसे बच्चों को पैसिमोल सस्पेंशन को नहीं देना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि पैसिमोल सस्पेंशन को बच्चों को कैसे देन पैसिमोल सस्पेंशन को खाना खाने से पहले भी दिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी दिया जा सकता है। पैसिमोल सस्पेंशन से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।